जय हिंद, नमस्कार, मैं अमन कुमार पांडे आप लोगों को bright publication के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। यदि आप में से कोई भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं अभी तक तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है, और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। चलिए आज हम लोग आते हैं क्लास सेवन के प्रश्नावली दस पॉइंट टू को। जितने भी क्वेश्चन है प्रश्नावली दस पॉइंट टू से इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए आइए हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है कि दी गई भिन्न संख्याओं को प्रतिशत में बदलिए। क्या करना है कि दिया गया है जो संख्या इसको प्रतिशत में बदलना है। तो प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करना है, सौ से गुना कर दीजिए, बस ये प्रतिशत हो जाएगा। जैसे कि तीन बटा दस है तो ये क्या हो जाएगा, सौ से गुना कर दीजिए और ये प्रतिशत में आ जाएगा। तो ये देखिए ये कट जाएगा जीरो से जीरो, अभी ये गुना कर दीजिए तो दस यहाँ तीस परसेंट, तीस प्रतिशत ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए तो देखिए इसी के जैसे पहले समझ में आ गया तो उसी तरह से दूसरा भी हम लोग ऐसे ही बनाएंगे कि दो बटा पाँच है तो दो बटा पाँच गुने सौ, तो ये कटा दीजिए बीस, तो कितना हो जाएगा, बीस दूनी चालीस, तो चालीस परसेंट आ गया आंसर। समझ में आ गया। इसी तरह से डी भी बना लेंगे, सी भी बना लेंगे और ई भी बन जाएगा, ठीक है। तो आप लोग से बन जाएगा। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। क्वेश्चन नंबर दो है कि दिए गए दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलिए। दिए गए दशमलव भिन्न को किसमें बदलना है, प्रतिशत में बदलना है। तो आइए देखिए हम लोग प्रतिशत में बदलते हैं दशमलव भिन्न को। पहले क्या करेंगे कि जीरो पॉइंट चार पाँच है, इसको पहले भिन्न में बदलिए। तो ये भिन्न में बदलेंगे तो पॉइंट हटा देंगे तो बटा में आ जाएगा एक पॉइंट के बाद दो संख्या है तो दो जीरो यानी पैंतालीस बटा में सौ, ठीक है। अब क्या करना है हमको कि प्रतिशत प्रतिशत में बदलना है, तो क्या करना है, सौ से गुना कर देना है, ये परसेंट में आ जाएगा। तो ये सौ से सौ खत्म तो क्या हो जाएगा, पैंतालीस परसेंट। समझ में आया कि नहीं, क्या हो जाएगा, पैंतालीस परसेंट आंसर आ जाएगा। उसी तरह से सेकेंड नंबर क्वेश्चन है कि एक पॉइंट दो पाँच है, तो एक पॉइंट दो पाँच को एक पॉइंट दो पाँच है तो इसको हम लोग भिन्न में चेंज करेंगे तो पॉइंट हटा दीजिए तो बटा में सौ, तो क्या हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटा में सौ, एक सौ पच्चीस बटा में सौ, और परसेंट में बदलना है तो गुना सौ और ये परसेंट हो जाएगा। ये सौ से सौ खत्म तो क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस परसेंट आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा, एक सौ पच्चीस परसेंट ये आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया। चलिए इसी के साथ आप लोग तीसरा चौथा बना लीजिएगा, इसी तरह से सेम टू सेम है। दशमलव को पहले भिन्न में बदलिएगा और उसके बाद परसेंट। अब बोल रहा है कि दिए गए प्रतिशत को साधारण व दशमलव भिन्नों में बदलिए और अपने उत्तर को सरलतम रूप में लिखिए। पहले क्या करना है, इसको जो परसेंट दिया गया है इसको हम लोग को क्या करना है, किसमें रूप चेंज करना है, तो भिन्न में, तो सौ से भाग दे देंगे। भिन्न में बदलना है तो सौ से भाग दे देंगे तो पच्चीस बटा में सौ हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा चार।
क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, ठीक है ना? एक बटा चार हो जाएगा, चार से कटेगा तो एक बटा चार आएगा आंसर। चलिए आइए देखिए सोल्यूशन यहाँ पर दिया गया है, एक बटा चार है, देख लीजिए। यही क्वेश्चन है हम लोग का आंसर है। देखिए पच्चीस का तो पच्चीस बटा में सौ तो कटा दीजिएगा तो एक बटा चार हो जाएगा, तो एक बटा चार ये हो गया। और यदि टोटली कटाएँगे तो ये आ जाएगा, जब टोटल कटा देंगे तो जीरो पॉइंट दो पाँच आ जाएगा, ये दशमलव में आ जाएगा। उसी तरह से अठारह है तो अठारह बटा में सौ हो जाएगा, दो से कटा दीजिए तो पचास हो जाएगा और ये नौ होगा, क्या आ जाएगा? नौ बटा में पचास, ठीक है। तो ये जब हम टोटली इसको कटा देंगे नौ बटा में पचास को, तो ये आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट एक आठ, जीरो पॉइंट एक आठ आंसर आ जाएगा, जीरो पॉइंट एक आठ आंसर आएगा, ये जीरो पॉइंट एक आठ कटा दीजिएगा तो क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए उसके बाद ऐसी तरह सी नंबर भी, सी नंबर को क्या करेंगे, पहले पूर्णांक से तोड़ देंगे तो बच्चों का अड़तालीस और तीन इक्यावन, इक्यावन बटा में चार है और परसेंट में तोड़ना है तो लाना है तो सौ से भाग दे दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, नहीं कटेगा, तो इक्यावन, इक्यावन बटा में चार सौ, इक्यावन बटा में चार सौ, तो ये कट कर आ जाएगा जीरो पॉइंट एक दो सात पाँच, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया। डी नंबर अपने से बना लीजिएगा, डी नंबर छोड़ देते हैं। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। क्वेश्चन नंबर चार है कि नीचे दिए गए चित्रों का कितना प्रतिशत भाग छायांकित है, कितना प्रतिशत भाग छायांकित है। तो पहले देखिए कि कितना भाग छायांकित है, तो ये टोटल कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ गो है, और कितना छायांकित है तो एक दो तीन गो, तो ये क्या आ जाएगा तीन बटा आठ। अब इसका परसेंटेज निकालना है तो गुना कर दीजिए सौ से, तो सौ से गुना कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा पच्चीस चार, चार दूनी आठ और पच्चीस चौके सौ, चार से कटाइएगा तो पच्चीस से और ये कितना हो जाएगा दो, ये टोटल हो जाएगा कितना पचहत्तर बटा में दो परसेंट। यदि इसको कटा दीजिएगा तो ये हो जाएगा सैंतीस पूर्णांक एक बटा में दो परसेंट। समझ में आया, क्लियर है। चलिए उसी तरह से बी नंबर क्वेश्चन है तो बी नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, पहले इसका भिन्न ज्ञात कीजिए। टोटल कितना है, एक दो तीन चार पाँच हुआ है, टोटल कितना है पाँच हुआ है, और कलर कितना है एक दो तीन, ये क्या हो जाएगा तीन बटा में पाँच। अब इसका परसेंटेज निकालना है तो हंड्रेड से गुना कर दीजिए सौ से, तो बीस दूनी बीस पच्चीस सौ बच गया बीस गुने तीन, तो बीस गुने तीन यानी साठ परसेंट, साठ परसेंट ये आंसर आ जाएगा। क्लियर है, साठ परसेंट इसका आंसर आ जाएगा। तीन नंबर, तीन नंबर अपने से बना लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। पांच नंबर क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति की मासिक आय सात हजार रुपया है और वो चौदह हजार रुपये प्रति माह बचाता है, ठीक है।
तो वह अपनी आय का कितना परसेंट खर्च करता है? मासिक आय सात हजार, वो चौदह हजार नहीं, यहाँ पर चौदह सौ होगा, यहाँ पर ये जीरो नहीं होगा, चौदह सौ बचाता है। वो तो सात हजार कमाइबे करता है, चौदह सौ बचाता है, चौदह हजार नहीं होगा, चौदह सौ बचाता है, प्रति माह बचाता है, तो वह अपनी आय का कितना परसेंट खर्च करता है? तो देखिए मासिक आय उसका कितना है, तो सात हजार है, और खर्च करता है चौदह सौ, तो बचाता कितना है, छप्पन सौ। तो अब देखिए कि माना कि वह व्यक्ति अपनी मासिक आय का एक परसेंट खर्च करता है, एक परसेंट खर्चा करता है, तो अब देखिए कि सत्तर का परसेंट निकालिए, एक परसेंट, सत्तर का एक परसेंट बराबर छप्पन सौ होगा, यही ना, सत्तर हजार का, सात हजार का, सात हजार का एक परसेंट, एक परसेंट तो बराबर कितना हो रहा है, छप्पन सौ। सत्तर हजार का, सात हजार का एक परसेंट, एक परसेंट निकालेंगे तो वो छप्पन सौ के बराबर आएगा, ठीक है। तो चलिए अब निकालते हैं कि सात हजार गुना एक बटा में सौ बटा में छप्पन सौ, समझ में आया कि नहीं? जब ये हो जाएगा तो ये दो सोना से ये दो सोना खत्म, तो सत्तर एक्स, तो एक्स बराबर हो जाएगा छप्पन सौ बटा में ए, कितना, छप्पन सौ बटा में सत्तर, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म, सतावठी छप्पन अस्सी, तो एक्स बराबर कितना आ गया, अस्सी परसेंट। एक्स क्या था कि वह वह व्यक्ति अपनी मासिक आय का अस्सी परसेंट खर्चा करता है, एक्स बराबर अस्सी आ गया तो अस्सी परसेंट वो क्या करता है, खर्चा करता है। समझ में आ गया। चलिए छह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर छह है कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति अपनी आय का चौथाई भाग भोजन पर, शिक्षा पर पंद्रह परसेंट तथा बाईस परसेंट किराए पर खर्च करता है, ठीक है। एक व्यक्ति है अपनी आय, उसका जितना भी आय है उसका एक चौथाई यानी एक बटा चार हिस्सा भोजन पर और शिक्षा पर तथा किराए पर वो भोजन पर शिक्षा पर पंद्रह परसेंट और तथा बाईस परसेंट किराए पर खर्चा करता है। यदि वह दो सौ छाछठ रुपया बचाता है तो इसकी आय क्या है, इसकी आय क्या है? तो देखिए वो खर्च प्रश्न से माना कि व्यक्ति का आय एक सौ रुपया है, मान लीजिए कि एक सौ रुपया है, तो एक सौ रुपया का यानी टोटल आय के एक बटा चार, एक बटा चार हिस्सा वो क्या करता है, खर्च करता है भोजन पर और शिक्षा पर, ठीक है, और प्लस एक्स का पंद्रह परसेंट, ठीक है, और एक्स का पंद्रह परसेंट यानी इतना प्लस एक्स का पंद्रह परसेंट प्लस एक्स का बाईस परसेंट प्लस दो सौ छाछठ बराबर क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। सभी को जोड़ दीजिए तो ये जब सॉल्व कर दीजिएगा तो एक्स बटा चार, एक्स बटा में चार प्लस एक्स और गुने पंद्रह बटा में सौ और प्लस एक्स गुने बाईस बटा में सौ एक्स गुने बाईस बटा में सौ और प्लस दो सौ छाछठ, ठीक है, और बराबर में एक्स हो जाएगा। तो अब देखिए कि जो कटेगा तो कटा दीजिए और जो नहीं कटेगा तो छोड़ दीजिए। ये कटा कटा दीजिए पाँच से तो पंद्रह पंद्रह, बीस तीन साठ, ये कटा दीजिए पचास और ये हो जाएगा ग्यारह, ठीक है। चलिए तो ये क्या हो जा रहा है कि एक्स बटा में चार प्लस थ्री एक्स, ये गुना हो जाएगा थ्री एक्स बटा में बीस और प्लस ग्यारह एक्स बटा में पचास और प्लस दो सौ छाछठ बराबर में एक्स, ठीक है। चलिए अब इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा आगे बाटा पके जोड़ घटाव करके, तो ये आ जाएगा इतना, ये आ जाएगा दो सौ छाछठ बराबर इतना। तो एक्स बराबर जब सॉल्व कर लीजिएगा तो एक्स बराबर आ जाएगा सात सौ, ठीक है ना। एक्स बराबर कितना आ जाएगा, सात सौ आ जाएगा जब हम लोग जोड़ घटाव इसको सॉल्व कर लेंगे तो, ठीक है। कैलकुलेशन है ये तो आप भी कर सकते हैं। चलिए समझने वाली बात यहाँ पर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात है कि एक शहर की जनसंख्या प्रतिवर्ष पाँच परसेंट बढ़ जाती है। एक शहर की जनसंख्या, मान लीजिए कि शहर की जनसंख्या एक्स है और प्रतिवर्ष एक साल में कितना बढ़ जा रही है तो पाँच परसेंट, यानी एक्स का पाँच परसेंट, एक्स का पाँच परसेंट, यानी वो इतना बढ़ जाता है। यदि उसकी वर्तमान जनसंख्या इतना है पाँच हजार, पाँच लाख चौदह हजार सात सौ इतना है, तो अगले वर्ष इसकी जनसंख्या क्या होगी। देखिए वर्तमान इतना है और क्या बोल रहा है कि वर्तमान जनसंख्या से एक वर्ष बाद पाँच परसेंट बढ़ जाता है, तो इसमें जोड़ दीजिए इसी का पाँच परसेंट, तो पाँच चौदह, पाँच लाख चौदह हजार सात सौ का पाँच परसेंट, का पाँच परसेंट यानी गुना पाँच बटा में सौ। अब ये दो जीरो से ये दो जीरो खत्म, और इसमें पाँच से गुना करके और इसमें जोड़ दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा आपका चौवन जीरो चार सौ पैंतीस, ठीक है, इतना जनसंख्या हो जाएगा। क्लियर है ना, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं आठ नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आठ है कि किसी विद्यालय के छात्र संघ, किसी के, किसी विद्यालय के छात्र संघ के निर्वाचन में अध्यक्ष पद के लिए दो छात्रों में सीधी टक्कर थी। छात्र संघ बनने के लिए दो छात्र चुनाव लड़ रहे थे। यदि विजयी छात्र को कुल 55 परसेंट वोट मिले और वह 70 मतों से विजयी हुआ तो कुल कितने वैध मत पड़े और पराजित प्रत्याशी को कितने वोट मिले। देखिए यदि उसको 55 परसेंट वोट मिला है, 100 परसेंट का 55 परसेंट वोट मिला है, तो वो 70 वोट से विजयी हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग को टोटल वोट निकालना है, तो मान लिया कि टोटल मत कितना है, एक्स है, ठीक है। अब देखिए कि जब बोल रहा है कि प्रश्न अनुसार x का 55 परसेंट और x का 45 परसेंट घटाने पर कितना हो रहा है? 70 परसेंट। क्योंकि वो क्या है कि 55 परसेंट वोट से जीत रहा है और तो इसको 55 परसेंट वोट मिला है जीतने वाले को तो हारने वाले को 45 परसेंट मिला होगा। तो उसका वोट और इसके वोट से घटा देंगे तो इसका वोट 70 परसेंट एक्स्ट्रा है ना, जीता हुआ है तो 70 निकल जाएगा ना। तो चलिए तो ये हो जाएगा x का पचपन बटा में सौ और माइनस एक्स गुने पैंतालीस बटा में सौ है। ये कट जाएगा, कटा दीजिएगा तो हो जाएगा पचपन एक्स बटा में सौ और माइनस पैंतालीस एक्स बटा में सौ है। तो सौ लघुत्तम ले लीजिएगा, ये हो जाएगा पचपन एक्स माइनस पैंतालीस एक्स और ये बराबर में सत्तर है तो सत्तर का सत्तर ही रहने दीजिए। ये कट जाएगा कितना, दस एक्स बटा में सौ बराबर में सत्तर। तो ये हो जाएगा एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कटा दीजिए तो एक्स बराबर हो जाएगा सात सौ। एक्स बराबर सात सौ। टोटल वोट कितना पड़ा है? सात सौ। समझ में आ गया? चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। क्वेश्चन नंबर नौ है कि एक कुर्सी और एक टेबल दोनों की कीमत, एक कुर्सी और एक टेबल दोनों की कुल कीमत अट्ठाईस सौ रुपया है। यदि कुर्सी की कीमत टेबल की कीमत चालीस परसेंट कम है तो कुर्सी की कीमत बताइए। तो देखिए, मान लिया कि टेबल की कीमत एक्स है तथा कुर्सी का कीमत क्या हो जाएगा? एक्स माइनस एक्स का चालीस परसेंट, क्योंकि उसके चालीस परसेंट से कम है तो उसी के चालीस परसेंट निकालकर उसी में से घटा देंगे। निकल गया? तो अब देखिए, एक्स माइनस एक्स का चालीस परसेंट बराबर एक्स माइनस टू एक्स हो जाएगा। तो चलिए, अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? घटा दीजिए बीस से, बीस दूनी चालीस, बीस पचे सौ, ये हो जाएगा कितना? एक्स माइनस टू एक्स बटा में पाँच बराबर हो, बराबर एक्स माइनस टू एक्स तो बटा में एक तो पाँच लघुत्तम ले लीजिएगा, ये हो जाएगा कितना? Five x minus three x two x बराबर में आ जाएगा थ्री एक्स बटा में पाँच, थ्री एक्स बटा में पाँच और प्लस एक्स कर दीजिएगा तो अट्ठाईस सौ। टोटल कितना आ गया? थ्री एक्स बटा में पाँच और उसमें एक्स जोड़ दीजिएगा, उसका कीमत भी जोड़ दीजिएगा, टेबल की कीमत कितना आ रहा है? अट्ठाईस सौ, तो बराबर में अट्ठाईस सौ। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा आठ एक्स आठ एक्स बटा में पाँच और बराबर में अट्ठाईस सौ। तो एक्स बराबर हो जाएगा अट्ठाईस सौ गुने पाँच बटा में आठ और इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। क्लियर है? समझ में आ गया? इसका आंसर आ जाएगा एक्स का मान आ जाएगा सत्रह सौ पचास। क्लियर है ना? समझ में आ गया? चलिए, तथा कुर्सी की कीमत आ जाएगी एक हज़ार पचास। यहाँ पर सॉल्व कर दिया गया है। इसी के साथ हम लोग का प्रश्नावली दस पॉइंट टू भी क्लियर हुआ और आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएँ कि पढ़ाई कैसी लग रही है। ठीक है, अभी तक जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।